नमस्कार मैं डॉक्टर रितेश कुमार गर्वाल असिस्टेंट प्रोफिसर जोग्राफी एसमसीदी गवर्मन कोलेज आप रोट आज जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वह है प्लेट टेक्टॉनिक प्लेट विवर्थनिकी यह बहुतिक बुगुल का सबसे महत्मूल मांет लिए प्लेट में विवर्थनिकी द्रित ट्रेक्ट टॉनिक्स क्लेट शंद की बारे मातके फ्लेट शंद का सरप्रतंप्रियों को प्युम्त विल्सन ने,' 65 में किया, प्लेट के बाहरी बाहNew champions के रूप्टिक पाई जाती है जो पनुड घोस सब्धर होती हैं पराव द्रातल के उपरी द्रड़ भूवा को प्रेट कहते हैं इसकी मुटाई सौ से 150 कुल मिल्टर तक होती है इसके अंदर गयत क्रस्ट वे उपरी मेंटल को सम्मिलित करते हैं इस सिध्धानत में महाज़ाकरी क्रस्ट को भी प्रेट में सम्मिलित किया गया है फिर हम बात करें प्लेटो की संख्या को या प्लेटो का वित्रण के बारे में तो प्लेटो की संख्या में मतांतर है फिर भी डबलू जे मॉर्गन ने 1968 में जो प्रस्वी पर 6 प्रमुक और 20 गौन प्लेटों का वर्णन किया है जिसमें अमेरिकन प्लेट यूरेशियल प्लेट अफ्रिकन प्लेट अंटार्टिका प्लेट प्लेट प्रसांद महासागरी प्लेट इंडो ऑस्टेलिन प्लेट यह छे प्लेटों जो प्रमुक प्लेट है प्रदान प्लेट है इनका वर्णन किया इसमें जो प्रसिफिक प् of to go année फिसके एक रिष्ञ जो प्लेट जो प्लेट फिल्पाइन प्लेट केरीबिली प्लेट अरेमिड प्लेट वर्त्वान विश्म में अब तक जो सबसे नविंतम प्लेटों की खोज की जा चुकी है जो सबसे नविंतम प्लेट है जिसकी खोज की गई है वो है माल पेलो प्लेट जो दखिन अमरिका की पशी मितत पर है अभी हाली में आई इस परिक्षा के अंदर भी ये पूशा गया था कि सबसे नवीनतम जो प्लेट है वो कौन सी है तो ध्यान रखेगा माल प्लेट जो दक्षिर अमरीका के पश्ची मितरट पर है वो सबसे नवीनतम गौन प्लेट है जिसकी खोच की गई है अगर हम इसे प्लेट है वो है जैसे मझे सकते हैं जाला रही है इसके अलावे इंड्र इ sel से लाएज एक यूरेश्ट है को यह कुछ गौण प्लेटें के बारे में इस मांचित्र में दिखाए गया इस फ्लेटों की विशेश्थाउं के बारे में बात करें निदिक सर्केर्टु डी में तो ये कठोर पतली बेभंगोर होती हैं भू पटल के भारी भाग पर पट्टी नुमा पाई जाती है यह ऐस्तेर हैं अर्था तीन में निरंतर गती वा परिवर्तन होते रहते हैं इसका विस्तार माधी पर मासागर दोनों पर ही पाई जाता है के वर प्रशांद मासागर ही पूरते हैं जल पर विस्तारित है आदार पे किर प्रॉट से प्रकार प्रॉटciones प्रpe uh… गति जीरो से ller 2 से इंडी मिट्र तक होती है इस प्रक्रीट में प्रति Hmmaesa कर चारो और विश्टाकार मठात पर सल था हैं इस प्रेन समीवस प्राट के anticipating करती हैं तो यह हैं प्रमुक्रूप से बात करें प्लेटे आईलर के सिद्धान के अनुसर ब्रमन करती हैं कभी गुंदन जुरूप के चारदर वर्ताकरमाद के ब्रमन करती हैं कभी यह प्लेट एक दूसरे के पास होती हैं कभी दूसरे से दूर जाती हैं प्लेट विवर्ट को पलेट की कहते हैं लेल के पुलेट में गती करम को प्लेट Depok Tambi के developments सिद्धान्त है जो प्लेटों की आकडिती उनके प्रवा अनके प्रवात प्रवा से उत्मन इस्दल जिनके कारण महादी प्वैंभासाजी थली टली विफ्वासाइक की प्रभवित की प्रभावित किया दो कि बबात करें तो प्रेटों के आंत्रिक भाग में रेडियो एक्टिव पधारतों से लिखार और ऑजा सम्वें टरुंगों कर रूप में प्लेट्टों को गती पेदाब करती है के जिसा हमने भी देखा था फिरत गोड़न दूरूप के चारो और वरतागार में करती करतीा कंभी प्लेट्टिëं ऑ दूसरे के पासा आती हैं तो एक दूसरे के दूर जाती ब willst प्रेटों के सीमांत या प्रेट किनारों के बारे में बात करें सबसे पहले तो हम प्रेट सीमांत के बारे में बात करें तो जो प्रेट या सीमांत या एक किनारा होता है जो प्रेट सीमांत एक उभनेश सीमा पर मिलते हैं अर्था प्रेट सीमांत प्रेटों की मोटाई को दर तो ज्ञासेल स्वीत और किनारे जो सीमाओं ऑची जो है जितने भी विवर्तिय घटनाएं होती है वह प्लीटों के से तीन भागों में बाता हुए है अभ शारी प्रेट मांध ऐसे संज़तनाथ्मिग फिलीट सेica Cake जे किनारे भी कहते हैं दूसरा है हई सारी प्रेट सीमारे या एक नेक्स्ट है नमबर तीन नतीलम या परवर्थी प्रेट सीमा या इसे हम संदक्षी प्रेट सीमा या संदक्षी प्रेट किनारा भी कहते हैं जैसे आज देख सकते हैं जो अब सारी सीमा होती है अर्थात रतनातमक किनारे होते हैं उसमें प्रेटे एक दूसरे से दूर जाती है जबकि जो विनाशातमक किनारे होते हैं अर्थात अभी सारी जो सीमा होती है उसमें जो प्रेटे हैं प्रेटे किनारे एक दूसरे से सामने से आके ठकराते हैं जब कि जो परवर्थी सीमा होती है उससे जो हम कहें हैं संदक्षी जो किनारा होता है उसके प्लिटें उपर नीसे खिस्षब जाती जैस を इस पर श्ड़ाई से देख सकते हैं , सबसे पहले हम बात करते हैं अब सारी प्रेट सीमा या रचनार्टमक के नारा के बारे में अब सारी सीमा पर प्रेट एक दूसरे से दूर रहते हैं, बिप्री दिशा में गती करती है ऐसा प्राए उस्वम होता है, जब बैसार्ड सेल अनुपटल से समवाहित होकर सागरतरी के पैणे में बर जाता है तथा जहां प्रेट एक दूसरे से दूर जाते हैं जिससे नवीन सागरिय पटल का निर्मार होता है विश्व की समस्त मद्यमा सागरिय जो शेहरी हैं उसका सरवत्ता मुद्धर अधरन है इस तरह दो प्रेटों के बीच नवीन पधार पता बू पटल का सरदन होता है था है इन किनारों क किनारा वे सीमा को अपसारी प्रेट सीमा भी कहते हैं हम कह सकते हैं कि जो अपसारी सीमा होती है उसके जो विपनी दिशा में जाती है तो मद्यमा सागरिय प्रेटों के साथ ये कटक के साथ मैगमा धरातल के उपर आ जाता है जिससे नवीन क्रश्ट का निर्मान होता है इस सबसे अधिक जो अलम की जो हैं इसी किनारों के साथ बाए जाते हैं नेक्स हम बात करें अभी सारी सीमा या विनाशात्मक प्लेट सीमांद जहां दो प्लेटें आपस में टकराती हैं तो उनके किनारों को विनाशात्मक किनारा या विनाशात्मक सीमांद कहते हैं इसमें बू पटल के संधर में यह 40 का जुगाव है तथा यह 740 क्लों मिंटर तो हो सकता है जिससे बेनी ओफ जॉन भी कहते हैं इनी छेत्रों में भुकम भाते हैं भुकम छेत्र ही बेनी ओफ जॉन है यह 56 मंडल भी कहलाते हैं तो जब दो प्रेटें आपस में एक दूसरे की तरफ आके म कि जैसे जो महसाधिरि जो प्रेट है जो अदि gehört वलेटों के नीचे क्योच जी जाती है जब प्रेटे ठकराती हैं तो अधिक घंद वाली प्रेटों के निचे शेपन होकर विलीन हो जाती है इसे ही शेपन मंदली या बॉनियोफ मंदल कहते हैं नेक्स्ट है नती लंब या परवर्ती सीमा यह संदक्षी प्लेट सीमा इसमें दो प्लेट एक दूसरे के पास आती हैं और नहीं एक दूसरे से दूर जाती हैं बलकि एक दूसरे के सारे सरगती हैं यह परवर्ती सीमा अर्साथ इसमें प्लेटें एक दूसरे के उपर नीचे खिसक जाती हैं सरक जाती है इसमें भूप ना तो भूपन भूपटल का विनाश होता है नहीं रतना होती है सरजन होते हैं संदक्षन होता है इसलिए ही इसे संदक्षी किसी मानती है संदक्षी किनारा भी कहते हैं इसके किनारे इसके सारे अनुप्रस ब्रंच का निर्मान होत उसबन के ने वास्तर में जो संदक्षी किनारा होता है उसके साथ रूपांतरन ब्रांचर पाए जाते हैं और इसलिए से सनक्षी किनारा कहते हैं तो इस तरह जितने भी विवर्थी घटना होती है वो प्लेटो के किनारे पर होती है धन्यवाद इसी तरह मेरे वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेर करें, धन्यवाद